इजरायल और हमास के बीच जारी युद्ध लंबा खींचता हुआ नजर आ रहा है। गजा पर इजरायल के हमले लगातार जारी हैं। इजरायल की ओर से गजा पट्टी पर लगातार हवाई हमले किए जा रहे हैं। इजरायल के हमले से अब तक हजारों लोगों की जान चली गई है। इनमें कई पत्रकार भी शामिल हैं। अल जजीरा के एक पत्रकार का तो पूरा परिवार ही खत्म हो गया है। क्या है पूरी खबर, देखते हैं इस रिपोर्ट में। Israel Hamas की जंग ने हजारों लोगों की जान ले ली, इनमें पत्रकार भी शामिल हैं। अब खबर आई है कि इस जंग की रिपोर्टिंग कर रहे अल जजीरा के एक पत्रकार की पत्नी, बेटे और बेटी सहित पूरे परिवार की जान चली गई है। खबरों के मुताबिक हमास के खिलाफ इजराइल के हमले में अल जजीरा के रिपोर्टर के पूरे परिवार की जान चली गई है। एक रिपोर्ट के मुताबिक अल जजीरा अरब ने अपने रिपोर्टर वायल अल दहदोह की एक लाइव फुटेज पोस्ट की है। फुटेज दिल चीर देने वाली है। इसमें रिपोर्टर दहदोह अपने बेटे और बेटी को बेजान पड़े देख रहे हैं। वो रो रहे हैं और एक वीडियो में दहदोह अपनी बेटी को बाहों में लेकर के जा रहे हैं। वायल अल दहदोह ने अल जजीरा को बताया, जो हुआ वह स्पष्ट रूप से बच्चों, महिलाओं और नागरिकों पर टारगेटेड हमले में शामिल है। आपको बता दें कि जंग के बीच इजरायल ने अल जजीरा पर बैन भी लगा दिया है। इजरायल ने उसे हमास का सपोर्टर बताया है। इजरायल ने राष्ट्रीय सुरक्षा का मामला बताते हुए अल जजीरा पर बैन लगा दिया है। इतने दिनों के युद्ध के दौरान इजरायल ने गजा के हमास के सैकड़ों ठिकानों को तबाह कर दिया है। इधर इजरायल ने संयुक्त राष्ट्र के महासचिव एंटोनियो गुटेरेस से इस्तीफा देने की मांग की है। इजरायल की ये मांग तब आई है जब गुटेरेस ने अपने एक बयान में कहा कि इजरायल के खिलाफ हमास के हमले के आधार पर फिलिस्तीन के लोगों को सामूहिक सजा दी जा रही है, जिसे जायज नहीं ठहराया जा सकता है। गुटेरेस ने ये भी कहा था कि हमास का हमला बेवजह नहीं हुआ है। फिलिस्तीन के लोग छप्पन साल से इजरायल के घुटन भरे कब्जे में जीने को मजबूर हैं। आपको बता दें कि Israel Hamas के युद्ध में 20 दिनों में गजा में करीब 6000 लोगों की जान जा चुकी है और जंग अभी भी जारी है। इजरायल और हमास के बीच ये युद्ध और कितने दिन तक चलेगा, ये कहना फिलहाल मुश्किल है। db live ki report.